Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, हम लेडीज़ जो हैं पूरा दिन घर और किचन के काम करते करते इतनी थक जाती हैं, लेकिन हमारे जो है ना काम ख़त्म नहीं होते हैं और पूरा दिन निकल जाता है, लेकिन काम जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते हैं। तो अगर ऐसे में हमें कुछ tips एंड ट्रिक मालूम हो तो वो हमारे घंटों के काम मिनटों में हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो है बहुत यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ। तो यहाँ पे मेरा पहला वीडियो बनने वाला है। ये मेरे पास ब्रेड क्रम की शॉपर रखी हुई थी एक पॉलीथिन में, मेरे ब्रेड क्रम रखे हुए थे। तो ऐसा होता है ना कि ये ब्रेड क्रम जब हम खोलते हैं या कोई भी चीज़ ले लें, दाल का पैकेट ले लें या कोई भी चीज़ आप ले लें, तो थैली जो है ना वो इस तरीके से खुली रह जाती है और जिसको जो है ना बहुत मुश्किल से हमें इसको सेट करके रखना पड़ता है ना, या तो रबड़ बैंड लगाना पड़ता है या बहुत ही हमें इसके इसका ख्याल रखना पड़ता है, वरना तो क्या होता है कि ये सब कुछ जो है ना अंदर से गिर जाता है, जो भी सामान होता है। तो इसके लिए आप लोगों को एक टिप बताऊँगी दोस्तों। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर लेना है फॉल पेपर, ठीक है। यहाँ पे जो है मेरे पास फॉल पेपर रखा हुआ था, तो ये फॉल पेपर को जो है मैंने इसके ऊपर लगा दिया है। और सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने अब चादर बिछा ली ताकि मेरा टेबल गंदा ना हो और जल नहीं जाए, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से जो है पॉलीथीन के ऊपर जो है आपको फॉइल पेपर को जो है चिपका देना है इस तरीके से। अगर आप डायरेक्टली लगाओगे तो आपका जो है पॉलीथीन जल जाएगा, इसीलिए मैंने जो है इस पर एल्युमिनियम शीट ली है और उसके ऊपर जो है मैं इसको इस्त्री कर रही हूँ। तो इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो पॉलीथीन होगा वो चिपक जाएगा और आपका जो भी सामान होगा वो गिरेगा नहीं और आसानी के साथ जो है अपने सामान को जो है आप कैरी कर सकोगे। और जब आपको यूज़ करना हो तो आप कटिंग कर लें और दोबारा से जो है इस तरीके से इसको पैक करके रख दें। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो है मैंने आप लोगों को अभी अपने हाथों पर निकाल कर भी दिखाया है और ये बिल्कुल चिपक चुका है, या इसमें से कोई सामान गिरेगा नहीं। तो अब आते हैं अगले टिप के ऊपर कि अगला हम लोग क्या करेंगे। तो यहाँ पे जो है ग्लासेस से लेकर यानी कि जिस जिनके जो चश्मे वगैरह होते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ख़ास है। तो ऐसा होता है ना कि जब हम चश्मा वगैरह पहनते हैं तो क्या होता है, जब हम नीचे की तरफ झुकते हैं या हमारा सर हम नीचे करते हैं तो चश्मा आके नीचे आके गिर जाता है, ऐसा होता है दोस्तों। तो इसके लिए आप लोगों को एक बेस्ट तरीका बताऊंगी। यहाँ पे जो है आपको रबर बैंड लेना है और कान की साइड पर जो इसकी स्टिक रहती है, यानी कि हम जब इसको कान में पहनते हैं उस तरफ से जो है स्टिक के ऊपर, ग्लासेस के ऊपर इस तरीके से रबर बैंड को लगा देना है और दूसरी साइड पर भी ऐसे ही करना है। तो इससे क्या होगा कि आपका चश्मा गिरेगा नहीं। आप जितना भी अपना सर नीचे कर लेंगे तो आप फिर भी आपका चश्मा गिरेगा नहीं और ये बिल्कुल कान के पीछे ही रहता है तो किसी को नज़र भी नहीं आएगा और आसानी के साथ जो है आप अपना चश्मा जो है कैरी कर सकोगे और आप लोगों को मुश्किल नहीं होगी।
तो अब आते हैं अगले टिप के ऊपर कि अगला हम लोग क्या करेंगे। दोस्तों क्या होता है कि हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं और क्या होता है कि एक बच्चे को अगर नज़ला ज़ुकाम होता है और ग्लास जो है एक जैसे होते हैं, बच्चों को पता नहीं चलता, तो क्या होता है कि बच्चे जो है दूसरा गिलास भी यूज़ कर लेते हैं, जो बीमार होता है उसका गिलास भी यूज़ कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारा जो दूसरा बच्चा है वो भी बीमार हो जाता है। तो इसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो आप लोगों को एक टिप बताऊंगी कि आप लोग क्या किया करें, दोनों एक जैसे गिलास हों तो उसमें जो है नेल पेंट से अल्फ़ाबेट लिख लें, ठीक है। बच्चे का जो भी नाम हो उसका अल्फ़ाबेट आप इस तरीके से लिख लोगे और बच्चे को जो है एक मरतबा सिखा दोगे कि आपको जो है इस ग्लास में पानी पीना है। तो इस तरह क्या होगा कि बच्चों को याद भी रहेगा और वो अपने अपने ग्लास में जो है पानी पी लेंगे। और इससे क्या होगा कि बच्चे जो है जरासीम से महफूज रहेंगे और बच्चे बीमार नहीं होंगे। तो इस तरीके से जो है आप लोगों को इस तरह अल्फ़ाबेट लिख लेंगे आप, तो इससे बच्चे आराम से अपने अपने गिलास में पानी पी लेंगे और बच्चे जो है सेहतमंद भी रहेंगे और उनको कोई मुश्किल भी नहीं होगी। और कभी-कभार ये होता है कि बच्चे जो है गिलास बहुत ज़्यादा गंदा करते हैं, तो अपने अपने गिलास में पानी पियेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों। तो बातें हैं अगले टिप के ऊपर कि अगला हम क्या करेंगे। यहाँ पर जो है मैंने दुपट्टा लिया है, आप लोग कुछ भी ले लें, साड़ी ले लें या दुपट्टा ले लें। तो क्या होता है कि हम जब यहाँ पे फोल्डिंग वगैरह करते हैं, फोल्ड करते हैं इसको, तो यहाँ पर जो है पिन नहीं लगती है। सेफ्टी पिन को जो है ना बहुत मुश्किल होती है हमें इसके अंदर डालने में। तो इसके लिए आप लोगों को एक बढ़िया सा टिप बताऊंगी कि आप लोग क्या किया करें। इस तरह डायरेक्टली अगर आप लोग लगाएंगे तो क्या होगा, आपके पिन जो है वो टूट भी जाएगी और हो सकता है आपका जो है आपकी साड़ी है या दुपट्टा है वो फट भी सकता है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, साबुन ले लेना है, ठीक है। साबुन के अंदर जो है इस तरीके से इस पिन को जो है ना प्रो देना है। तो इससे क्या होगा, साबुन जो है ना बहुत ज़्यादा सिल्की होता है, तो इससे जो है ना बहुत ही इजीली जो है ना आप अपने मोटे कपड़े पर भी आराम से जो है ना पिन को अपने कपड़ों में लगा सकते हो। और इजीली आपका जो मतलब ये कि इतना टाइम लग जाता है, पिन हमारी टूट जाती है, मुड़ जाती है, तो इस तरीके से आप लोग कर लोगे तो आसानी के साथ जो है आप लोग अपने पिन को दुपट्टे के अंदर या साड़ी में आराम से कैरी कर सकोगे। तो I hope आप लोगों को ये सारे टिप्स अच्छे लगे होंगे। तो वीडियो ज़रा भी अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।